Welcome back students, this is my 23rd video of maths for class 5, chapter 2, 4 operations, exercise 2.7, simplify the flowing problems, इसका F देखिए, F में आपको जो है दिया गया है, 684, यहाँ देखिए, 684 divided by 12, multiply 132, minus 32, plus 520, divided by 10, ठीक है, यहाँ देखिए, तो, हम क्या करेंगे, इसमें देखिए, यहाँ पर, 684 में 12 से divide करेंगे, कितना हो जाएगा, तो 57, multiply कितना दिया है, 132, minus 32, प्लस, फिर यहाँ देखो, 520 में 10 से divide करेंगे, कितना होगा, तो 52 होगा, ठीक है, अब आगे पर हो, अब क्या करेंगे, इसको इससे multiply करेंगे, कितना हो जाएगा, 7524, minus कितना दिया है, 32, plus 52, clear, अब क्या करोगे, 7524, और 52 को हम प्लस कर देंगे, कितना आजाएगा, 7576, और minus कितना दिया है, 32, ठीक है, तो यदि हम 7576 में से 32 को minus कर देंगे, तो कितना आजाएगा, 7544, ठीक है, अंसर हो जाएगा, clear, यहां पर जो है, देखो, bracket तो है यही नहीं, of भी नहीं है, क्या है, division है, इसलिए हम पहले क्या किया है, तो division का process अपना आये है, ठीक है, उसके बाद क्या किया है, multiplication का, फिर addition का, और फिर क्या किया है, तो subtraction का जो है, process जो है किये है, ठीक है, आप यहां देखी इसका जी देखिए तो यहां पर ब्रेकेट नहीं था ओफ नहीं था इसलिए सबसे पहले किसका काम होगा division का यहाँ पर चुकि bracket नहीं यह off नहीं है उसके बाद किसका होगा तो multiplication का उसके बाद addition का और सबसे last में किसका होगा तो subtraction का ठीक अब यहाँ देखिए so solve करना है 91 thousand है 634 plus bracket में दिया है three thousand six hundred twenty five multiply four bracket बंद है divided by ten minus फिर bracket है eight hundred twenty five divided by five यहाँ पर पहले किसका वर्ख होगा देखिए पहले bracket का काम होगा ठीक है यहाँ देखो इसको इससे multiply कर देंगे ठीक है divided by ten और फिर इसको इसमें इससे जो है divide कर देंगे ठीक कितना जागा यह one hundred sixty five बढ़ाओ इसको आगे 91,634 है plus और यहाँ पर है आपको इसमें इदी ten से divide कर देंगे तो कितना हो जाएगा one thousand four hundred fifty माइनस कितना दिया है 165 है ठीक है अब क्या करोगे दोनों प्लस कर दो इसको कितना हो जाएगा 93,084 और 165 को माइनस कर दो कितना हो जाएगा 92,990 और यह आंसर हो गया ठीक है तो आपका जो है exercise 2.7 जो है समाफ्थ हो गया लेट्स इवैलिवेट यहाँ देखिए यह आप खुद से बनाना है ठीक है यह आपके लिए है इसको आपको खुद से बनाना है ठीक है तो यह चेप्टर आपका जो है समाफ्थ हो गया नेक्स्ट वीडियो में आपको बताया जाएगा चेप्टर 3 फेक्टर्स एंड मल्टी फॉल्स ओके ठेंक यू झाल झाल